खांसी कोई बीमारी नहीं है, यह किसी बीमारी का सिम्टम है। खांसी कई तमाम बीमारियों के कारण हो सकती है, चाहे वो बीमारी निमोनिया हो, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा या टीबी हो, जो आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को ब्लॉक कर देती है, जिसे साफ करने के लिए हमें खांसी होने लगती है। खांसी एक ऐसी समस्या है जिस समय आती है आप परेशान हो जाते हैं। उस समय आप समझ नहीं पाते हैं कि क्या करें और कौन सा सिरप पिएं जिससे खांसी में कुछ राहत मिले। किसी किसी को तो एक बार खांसी हो गई तो कई दिनों तक चलती रहती है। इसके लिए आप कई तरह के एलोपैथिक सिरप भी पी लेते हैं जिसमें भयंकर हार्श केमिकल होते हैं, जिसे लेने से शरीर पर काफ़ी दुष्प्रभाव पड़ता है। आज मैं बताऊँ कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जिसके सेवन से आप में लगातार चलने वाले खांसी को तुरंत शांत करेगा तथा आपके फेफड़े में जम रहे कफ को भी बाहर निकालेगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर शिवशंकर पंडित, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। खांसी की पहले दो मेडिसिन है एंटीम टार्ट तथा क्यूप्रम मेटालिकम। इसे आप उस स्थिति में लें जब आपकी गड़गड़ाहट वाली खांसी हो तथा फेफड़े में कफ के कारण आपका सीना जाम हो गया हो एवं खांसते खांसते आप हाँफने तक लगे। ऐसे कंडीशन में एंटीम टार्ट तथा क्यूप्रम मेटालिकम काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन है। इसके थर्टी पोटेंसी दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करने से ही आपकी गड़गड़ाहट वाली खांसी बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी तथा आपके सीने में जम रहे सारा कफ बाहर आ जाएगा। दोस्तों, खांसी की अगली मेडिसिन है हिपरसल्फ तथा एकोनाइट। इसे आप उस स्थिति में लें जब आपको ठंडी हवा या ठंड लगने के बाद खांसी होने लगती हो, सर में हल्का दर्द रहे तथा बुखार भी देखने को मिले तो ऐसे स्थिति में इसकी थर्टी पोटेंसी दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करने से ही आपके इस तरह की खांसी की समस्या बिल्कुल ही दूर हो जाएगी तथा आपको बार बार ठंड लगने के कारण होने वाली खांसी कभी नहीं होगी। दोस्तों, इसकी अगली मेडिसिन है इपिकॉक। इपिकॉक यह खांसी की बहुत ही अच्छी औषधि है। इसे आप उस स्थिति में लें जब कफ के कारण आपके फेफड़े में जकड़न हो तथा अत्यधिक बलगम होने के कारण आपके छाती से गड़गड़ाहट और साए साए की ध्वनि सुनाई दे और खांसते खांसते आप उल्टी तक कर दें। इस तरह के खांसी के लिए इपिकॉक नंबर वन मेडिसिन है। इसके थर्टी पोटेंसी दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करने से ही आपके खांसी के साथ होने वाले उल्टी की समस्या बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी तथा आपके फेफड़े में जम रहे सारा कफ बाहर आ जाएगा। दोस्तों, सिम्टम के अनुसार ही दवाइयाँ लें तथा इसे कंटिन्यू कुछ दिनों तक सेवन करें। इससे आपके बलगम वाली खांसी बिल्कुल ही ठीक हो जाएगी तथा आपके फेफड़े में जम रहे सारा कफ आसानी से बाहर आ जाएगा। सभी दवाइयाँ किसी नज़दीकी होम्योपैथिक शॉप या ऑनलाइन शॉप से आसानी से खरीद सकते हैं। सभी दवाइयाँ सील पैक लें तथा अच्छे ब्रांड का ही लें। सो दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में कुछ इतना ही। मुझे उम्मीद है कि मेरी सारी जानकारी आपको समझ में आई होगी। अगर हाँ तो प्लीज़ अपना सपोर्ट दिखाएं तथा लाइक बटन को जरूर क्लिक करें। नेक्स्ट आप किस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं प्लीज़ कमेंट करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तथा बेल आइकन को भी जरूर दबा दें ताकि जरूर मैं अपना अगले वीडियो में आपको पता चल जाए। धन्यवाद।